तो फ्रेंट्स आज इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि प्लेट से से एसेंटिक रेडिउसर की से बनाया जाता हो कि इससे पहले मैंने आप लोगों को यह देखिए पाइप में Mark करके कटिंग करके दिखाया हुआ था आप लोगों को बताया था कि पाइप से हम क्यासे एसेंटिक रेडियूसर बनाते हैं ठीक है एसेंटिक मतलब की जो नीचे का जो हमारा पॉर्शन यहां में दिखाता हूं यह जो हमारे नीचे का जो पॉर्शन है वो बिल्कुल सीधा है आज में आप लोगों को बिल्कुल जो है अगर प्लेट है तो प्लेट से हमें कैसे बनाना उसके बारे में धाने तो आएगे देखते हैं तो हमारा जो बढ़ा वाला डाया रहेगा मतलब कि यह वाला यहां यहां से ले करके यहां तक तो रहने तो पाइप रहेगा यहां से लेकर करके यहां तक ऐसे स्टेट में हाइड जो रहेगा वह हम लेते हैं आपर 70 mm कि अब के तो आएए देखते हैं सबसे पहले यहां पर हम क्या करते हैं जो हमारा बड़ा वलड़ आया है उसका हम यहां पर एक लाइन कषिच लेते हैं असी एंगा पर हैंडड से हम पर यहां पर हमने लाइन ले लिए उसके बाद हमें यहां पर एक सिधा लाइन क् suggest DU कैसे पता चलेगा तो उसके लिए यहां पर आपको क्या करना है यैसे मैं आपको समझा देता हूँ यह हमारा 70 का हो गया ठीक है तो हमने यहाँ पे दो पॉइंट मार लिया 70 का और यहाँ पे मैं इसको लाइन खीज देता हूँ ठीक है यह हमने 70 यह डालते हैं और इसका भी square करते हैं एक्वल करते हैं 106 mm आया मतलब कि इस end point से 106 mm जहां आएगा वहीं पर हमारा right angle आएगा बिलकुल 106 mm तो यहां पर आप देखिएगा ध्यान दीजेगा 106 कहां रहा है तो यह देखिए हमारा 106 यहां पर आ रहा है ठीक है यहां भी 0 हो हो गया और 106 यहां पर आगया ओके तो इसको मैं सीधा खीच देता हूं ठीक है यहां तक 70 mm हो गया मैं इसको थोड़ा आगे तक ले लेता हूं क्योंकि अभी हमें जुरत पढ़ने वाला ओके तो यह हमारा हो गया उपर का diameter ओके 80 mm और नीचे का हमारा यहां पर रहेगा जो मतलए सिधा तो यहां पर मिनमारता हूं 40 mm करा तो यह अमरा 40 mm का पॉइंट हो गया ओके और अप क्या करते हैं दोनों को ऐसे मिना आदेते हिmom इस point को और इस point को और इसे खींच देते हैं तो यह देखिए यहाँ पर आके मिल गया ओके अब ध्यान दिजेगा यहाँ पर अब क्या करना है आपको इसके बीच में एक center point मारना है मतलब कि यहाँ से यह 80 है तो इसका एक आधा लेके center point मारना है तो इसका हो जाएगा 40 mm मतलब यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर हो गया 40 mm अब यहाँ पर मैं इसको ऐसे set करता हूं divider को और इधर भी देख लेता हूँ और मैं क्या करता हूं दोनों साइड से इस तरीके से point मारता हूं ऐसे ठीक है तो हमने यहाँ पे 40 mm पे point मार दिया बिल्कुल center पे अब हमें उपर भी एक point मारना बिल्कुल इसके सीधा में तो हम क्या करेंगे simply divider लेंगे और divider कोई ज़रूरी नहीं है कितना पर भी रहने दीजिए ठीक है इसको ऐसे लेंगे यहाँ पर और यहाँ पर simply ऐसे मार देते हैं कितना मुझे सेट रहने दिजे Dipovider कोई बात नहीं है तो यहां पर ऐसे मार देंगे और इधर से भी 2 है से मार दें तो जहा पर यहां पर कट आ रहा है वह हमारा एकक पॉइंट हो गया ठीक है So, उस प्वाइंट से, इस पॉइंट तक हम, ऐसे, लाइन खिंच देते हैं, ऐसे और इसके बाद क्या करना है, बिल्कुल सेंटर प्वाइन पर रखना है, और यहाँ पर मिलाना है, यहाँ पर ओके और इधर भी एक बार देखी लिगते हैं, और दोनों को ऐसे, खिंच देना है ठीक है उसके बाद सेम यहां पर ऐसे रखके एक इधर हमें लाइन मार देना है और उसके बाद एक यहां पर रखके और ऐसे मार देना है ठीक है और उसके बाद यह जो हमारा सेंटर पॉइंट आया है यहां पर रखना हमको डिवाइडर और इधर मार देना एक और नेक्स्ट इधर मार देना ठीक है यहां तक तो कोई भी डाउट नहीं होगा अपनों को उसके बाद यहां पर हम फिर से इस पॉइंट पर रखते हैं और हम चेक करते हैं यहां तक ओके और फिर इसको हम ऐसे यहां पर ऐसे मिला देते हैं ओके उसके बाद फिर हम यहां तक आएंगे ठीक है और इसको हम ऐसे मिला देंगे ठीक है उसके बाद यहां पर आएंगे और इसको भी ऐसे मिला देंगे ठीक है उसके बाद और आगे आएंगे और यहाँ पर ऐसे इसको मिला देंगे उसके बाद और थोड़ा आगे आएंगे और इसको भी ऐसे मिला देंगे ठीक है अब देख सकते हैं तो हमने सभी लाइन को जो है इससे connect कर दिया है और यहाँ पे अब मैं इसका number लिख देता हूँ तो यह हो गया one two three four five six और लास्ट वाला seven हो के और अब मैं क्या करता हूँ अब मैं इसको इस point से मिलाता हूँ तो मैं ऐसे line खीज देता हूँ इस point से मिल गया अभी इसको भी हम ऐसे करके इस point से जो है मिला देते हैं फ्रेंट्स बिल्कुल यह आसान है थोड़ा सा आप लोगों को जो है वीडियो को आप लोगों को ध्यान से देखना है बिल्कुल समझ में आ जाएगा ठीक है और फिर इ आप हमारा हो चुका है अब थोड़ा सा इसका जो प्लेट है यह तो हमारा ले आउट हो गया विसी से हम इसका मेजर्मेंट निकालेंगे ठीक है चलिए अब आपको दिखाते हैं इसका मार्किंग करके तो मार्किंग के लिए देखिए हमने यहां पर